नमस्कार साथियों, चलिए आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में और इनका एक सामान्य परिचय हम लोग देख लेंगे। इससे क्या रहेगा कि आप लोगों को, को कम से कम भीमराव अंबेडकर साहब के बारे में मालूम तो होगा, वरना आप ही उसी तरह से कुतर्क करेंगे कि भीमराव अंबेडकर साहब का कोई योगदान नहीं है देश को बनाने में, संविधान बनाने में कोई योगदान नहीं है। आप देखते हैं कि कुछ लोग भीमराव अंबेडकर साहब को गाली देते रहते हैं, असल में उनकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनकी गलती ही नहीं मानता हूं मैं इन लोगों की जो गाली देते रहते हैं, क्योंकि उन्होंने ना तो गांधी को पढ़ा है, ना ही भीमराव अंबेडकर को पढ़ा है, ना ही उन्होंने वल्लभ भाई पटेल को पढ़ा है और ना ही श्यामा प्रसाद मुखर्जी साहब को पढ़ा है। समझ रहे हैं आप लोग? आप समझ सकते हैं कि एक पार्टी अगर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के रास्तों की बात करती है, उनके विचारों पर चलने की बात करती है, उनके नाम पर आप समझिए कि रोटी, वोट बैंक की रोटी सेकने की काम करती है, तो उन्हें उनके विचारों से कोई मतलब नहीं है। उन्होंने उनकी, उनके बारे में बिल्कुल भी नहीं पढ़ा होता है, क्योंकि आप जानते हैं कि जब पहला नेहरू का कैबिनेट बनता है, मंत्रिमंडल का गठन होता है, तो आप सभी जानते हैं कि भीमराव अंबेडकर साहब के नेहरू साहब से कई विचारधारा को लेकर मतभेद थे। और आप जानते हैं कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की भी कई मुद्दों पर आप देखेंगे, आपके जो नेहरू साहब थे उनसे कई मुद्दों पर आप देखेंगे उनके मतभेद थे। श्यामा प्रसाद मुखर्जी को आप देखते हैं कि नेहरू के, नेहरू से उनके विचार नहीं मिलते थे, फिर भी आप जानते हैं कि नेहरू की मंत्रिमंडल में आपके भीमराव अंबेडकर साहब हों, या फिर आप देखेंगे कि आपके श्यामा प्रसाद मुखर्जी साहब हों, या फिर आप देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल हों, इन्हें जगह दी जाती है, इन्हें मंत्री बनाया जाता है। क्योंकि आप समझिए कि नेहरू जी योग्यता जानते थे कि भीमराव अंबेडकर साहब एक मंत्री, एक कानून के ज्ञाता है और संविधान अगर अच्छे से बनाना है तो आप समझ सकते हैं कि इन्हें शामिल करना होगा, इनकी सलाह लेनी होगी। और आप समझ सकते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमें आज़ादी मिली तो बहुत सारी समस्याएं हमारे सामने खड़ी हुई थी। आप सभी लोग जानते हैं कि पाँच सौ पैंसठ के करीब आपकी रियासतें थी, सभी को शामिल करवाना मुश्किल था। सभी आप देख रहे थे कि सभी अब एक नए स्वतंत्र देश बनना चाह रही थी। और आज सोचिए कि अगर पाँच सौ पैंसठ रियासतें पाँच सौ पैंसठ देश बन जाते तो आप उत्तर प्रदेश से चलते नीचे महाराष्ट्र तक जाते, आप लोग कई आप लोग देश घूम के आ जाते। ऐसी स्थिति बनी हुई थी। और नेहरू इसे जानते थे कि सरदार वल्लभ भाई पटेल इन समस्याओं को का समाधान बेहतर तरीके से कर सकते हैं।
और माना जाता है ऐसा कि नेह एक तरह से आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब एक हाथ में डंडा लेके जाते थे, एक हाथ में एक तरह से गाजर लेके जाते थे और सबको बड़े प्यार से समझाते थे। जो डंडे से समझता था उसके लिए डंडा और जिसके लिए गाजर से समझता था गाजर हाथ में होते थे। तो देखिए, किसी को भी अगर आप गाली देते हैं, एक को गाली देते हैं, दूसरे की पूजा करते हैं, तो मुझे लगता है कि आपका कोई संबंध नहीं है, ना ही आप लोगों ने इन्हें कहीं पढ़ा है, या तो आप लोगों ने व्हाट्सएप फेसबुक की दुनिया से ही इनका इतिहास पढ़ा हुआ है। आप समझ सकते हैं कि कभी इनके विचारधारा को लेकर भले ही इनके एक तरह से मतभेद रहे हों, लेकिन आपसी मतभेद इनके कभी नहीं रहे। एक दूसरे के साथ ये लोग खड़े रहे हमेशा। आप ऐसा नहीं कह सकते कि भीमराव अंबेडकर साहब केवल एस टी एस सी के लिए ही लड़े। उन्होंने, आप देखते हैं कि महिलाओं के अधिकारों की बात की, और आप जानते हैं कि अधिकारों की बात आप समझिए कि सबसे पहले अगर सभी को अधिकार दिए गए, फिर चाहे वो गरीब है, अमीर है, या महिला है, या पुरुष है, पढ़ा लिखा है या अनपढ़ है, तो भीमराव अंबेडकर साहब का उसमें बहुत बड़ा योगदान रहा है। तो अगर आपको लगता है कि देखिए, नेताओं की बात मैं नहीं करता हूं कभी, क्योंकि नेता होने के लिए बहुत क्वालिटी होनी चाहिए। एक तो बेशरम होना चाहिए, एक झूठा बोलना बोलने वाला होना चाहिए, अनपढ़ होना चाहिए, ये उनकी क्वालिटी है और यही उन्हें नेता बनाता है। लेकिन लोग, जो लोग बोलते रहते हैं कि भीमराव अंबेडकर साहब को गाली देते हैं या गांधी को गाली देते हैं, असल में मैं मानता हूं कि उनके, उन्हें अपने माँ बाप का भी इतिहास मालूम नहीं है, तो वो भीमराव अंबेडकर साहब या गांधी जी का इतिहास क्या पता करेंगे। उन्हें जो व्हाट्सएप फेसबुक की दुनिया में मिल जाता है वही वो लोग पढ़ लेते हैं और वहीं से निकल लेते हैं, वहीं से अपने ज्ञान की एक तरह से गंगा बहाते रहते हैं। तो आप लोगों को देखिए पढ़ना है। वो कहावत है ना कि झूठा बड़ा कि वो लबरा बड़ा। आप समझ सकते हैं कि मतलब झूठ बोल रहा है या फिर वो जबरदस्ती उस बात को मनवा रहा है, सच कर रहा है। एक बात को सौ बार कहने से क्या सच हो जाती है वो बात? बिल्कुल भी नहीं। तो आप लोग इन सब के बारे में कम से कम पढ़ लिया करिएगा। और वैसे आजकल आपके पास फ़ोन है तो आप लोग देखिए कि गूगल पर भी आप लोग सर्च करके आराम से इनकी बुक्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। और वैसे आपके प्रधानमंत्रियों की हो या आपके राष्ट्रपतियों की बात हो, और भी आप समझ सकते हैं जो भी इतिहास में व्यक्ति रहे हैं, चर्चा में रहते हैं, अभी भी चर्चा में रहते हैं, उन सब की Biography हम लोगों ने कवर की हुई है। और Biography के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसी में सभी की Biography डली हुई है। तो आप लोग देख लीजिए इसे, ये इनकी पिक्चर्स है भीमराव अंबेडकर साहब की। और आप जानते हैं कि संविधान का पिता कहा जाता है ना।
अगर इनके वास्तविक नाम की बात करें तो भीमराव रामजी अंबेडकर इनका नाम था, ठीक है। और इनका वास्तविक नाम की बात करें तो अम्बा वाडेकर था, ठीक है। इनका लोकप्रिय नाम आप जानते हैं कि बाबा साहब भी कहते हैं, इन्हें संविधान का पिता भी कहते हैं। अगर इनके जन्म की हम लोग बात करें तो 14 अप्रैल 1891 को हुआ है, 14 अप्रैल 1891 को। जन्म स्थान की बात करें तो महू मध्य प्रदेश में। और धर्म की बात करें तो ये जन्म से हिंदू थे, लेकिन आप जानते हैं कि बाद में इन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया था। और जाति की बात करें कास्ट की, तो ये महार जाति से आते थे और इसीलिए बेहतर समस्याओं का समाधान करना जानते थे, क्योंकि इनने उन समस्याओं को झेला है। आप समझ सकते हैं कि आज महिलाओं के साथ इतना भेदभाव किया जाता है तो उस समय क्या रहा होगा। उस समय तो ऐसा था कि महिलाएं किसी कोर्ट में भी नहीं जा सकती थी, या एस टी एस सी के या दबे कुचले जो भी व्यक्ति रहते थे उनके साथ अगर अत्याचार होता था तो वो चुपचाप घर में बैठ जाते थे, क्योंकि उनके पास कोर्ट में जाने के लिए कोई न्याय, कोई इस तरह की व्यवस्था नहीं थी। आप सभी जानते हैं कि आज आपके अधिकारों का अगर हनन होता है, संविधान के भाग 3 में आपको मौलिक अधिकार दिए गए हैं, अगर उनका हनन होता है तो आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, आप, आप हाई कोर्ट जा सकते हैं, और सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट आपके अधिकारों की रक्षा करेगी। लेकिन उस समय ऐसी व्यवस्था नहीं थी। ये सभी ध्यान आप कह सकते हैं कि भीमराव अंबेडकर साहब और बाकी जो भी आपके नेता रहे हैं उस समय के, उनकी है। और मैं कई बार ये बात बोल चुका हूं कि आज के नेताओं से और उस समय के नेताओं की तुलना कभी मत कीजिएगा। अगर ऐसा करते हैं तो मुझे लगता है कि जो चल चले गए हमारे नेता, उनकी आत्मा को आप लोग दुखी करते हैं। क्योंकि आज के नेता आप समझिए बलात्कारी, भ्रष्टाचारी, हत्यारा, और उनमें से उम्मीद आप क्या कर सकते हैं। और उस समय के नेताओं को सोचिए आप लोग कि अपने परिवार से ज्यादा जनता का ख्याल रखा जाता था, तभी जनता भरोसा भी जनता को रहता था इन नेताओं पर। इनकी अगर हम राष्ट्रीयता की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि भारत के थे, और इनके पिता का नाम था रामजी मालोजी सकपाल, और इनकी माता का नाम था भीमा बाई, ठीक है। और भाई की बात करें तो बलराम आनंद राव, और बहन की बात करें तो मंजुला और तुलसा, और इनकी पत्नी की बात करें तो रामाबाई, बाद में आप जानते हैं डॉक्टर शारदा कबीर से भी इन्होंने शादी की थी, दो इनकी बीवियां थी, ठीक है। और पुत्र की बात करें तो यशवंत, और पौत्र की बात करें तो Ambedkar Prakash Yashwant Buddhist Society of India के चीफ एडवाइजर भी। और बाबा साहब के अगर पिता भारतीय आर्मी में सूबेदार थे, यानी कि इनके पिता जो साहब थे रामजी मालोजी सकपाल साहब, ये आर्मी में एक सूबेदार थे। और भीमराव अपने 14 भाई बहनों में सबसे छोटे थे। कहने का मतलब है कि इनके 14 भाई बहन थे।
समझ रहे हैं आप लोग, यानी कि टोटल सभी चौदह थे। उस समय आप जानते हैं कि बड़ा परिवार हुआ करता था और आप सभी को मालूम भी है कि उस समय पाँच सात से नीचे तो किसी के बच्चे हुआ ही नहीं करते थे। और अठारह सौ चौरानवे में आप देखेंगे उनके पिता की से, पिता की सेवानिवृत्ति के बाद उनका परिवार सतारा शिफ्ट हो गया। पहले मध्य प्रदेश में रहा करता था, ठीक है। कुछ समय बाद आप देखेंगे अठारह सौ छियानवे में भीमा भीमराव की माता का देहांत, यानी कि उनकी डेथ हो जाती है और उनकी परवरिश उनकी बुआ ने की। इस दौरान उन्हें बहुत सी आर्थिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ा और चार वर्ष बाद उनके पिता ने दूसरी शादी कर ली थी और उनका परिवार बॉम्बे शिफ्ट हो गया, क्योंकि आप जान सकते हैं कि एक बहुत बड़ा परिवार था तो आर्थिक स्थिति खराब रही होगी, इसमें कोई शक भी नहीं होना चाहिए। उनके अध्यापक महादेव, उनके जो गुरुजी थे महादेव अंबेडकर, जो कि स्वयं ब्राह्मण थे, उन्होंने अपना अपना सरनेम अंबेवाड़ेकर से अंबेडकर करने का सुझाव दिया। यानी कि पहले इनका सरनेम भीमराव साहब का अम अम्बवाडेकर हुआ करता था, लेकिन इनके जो गुरुजी थे महादेव अंबेडकर, उन्होंने अपने उपनाम को अपनाने की सलाह दी, ठीक है। उनके परिवार ने और उन्होंने सारी उम्र आप आपसता, यानी कि आप समझ सकते हैं अपमान को झेला। और वास्तव में महार जाति को तब निम्न वर्ग में माना जाता था और आप सभी जानते हैं कि अभी भी मानते हैं लोग, ठीक है। हम आप तो नहीं मानते हैं जो काफी मतलब समझदार हो चुके हैं, जो जानते हैं कि एक तरह से सही क्या है, लेकिन अभी भी लोग इस जाति को छुआछूत की भावना इस तरह की देखते हैं, ठीक है। और इसी कारण से उन्हें, उनके परिवार को कई बार सामाजिक आर्थिक भेदभाव का सामना भी करना पड़ा था। और महार जाति मुख्यतः महाराष्ट्र में मिलती है, वहाँ लगभग आप देखेंगे दस परसेंट जनसंख्या महार है। और आप भी, आज भी आप लोग गांव में देखते होंगे, जिसे आप लोग चमार भी कहते हैं, चमार, अहरवार, कि उनके साथ कितना भेदभाव किया जाता है, ठीक है। अभी भी आप देखते हैं, देखिए जो उठ चुका है समाज की इन बेड़ियों से, वो देखिए वो भेदभाव नहीं करता है, लेकिन जो अभी भी उसी में उलझा हुआ है वो अभी भी इनके साथ भेदभाव करता है। और भी एस टी एस सी हो, किसी भी के साथ ये लोग भेदभाव करते हैं। महिलाओं के साथ भी आप देखते हैं भेदभाव करते हैं, क्योंकि उनकी सोच अभी भी वही पुरानी वाली है, ठीक है। अगर इनके निजी जीवन की हम लोग बात करें और विवाह की, तो अंबेडकर का पहला विवाह होता है उन्नीस सौ छह में, तब वो मात्र पंद्रह वर्ष के थे। और आप सभी को मालूम होगा कि एक तरह से जल्दी शादी हो जाती थी उस समय, ठीक है। और उनकी पत्नी नौ वर्ष की थी, यानी कि जब वो पंद्रह साल के थे तब उनकी शादी हो गई थी। और उनकी जिससे शादी हुई थी, जिस लड़की से, वो 9 वर्ष की थी। ठीक है, उनके एक पुत्र हुआ जिसका नाम यशवंत रखा गया, लेकिन उनकी पहली पत्नी रामाबाई की मृत्यु 1935 में हो गई थी। ठीक है, जब वो नींद की नींद की कमी और न्यूरोटिक बीमारी से जूझ रहे थे तब वो डॉक्टर शारदा कबीर से मिले और उन दोनों में ने 15 अप्रैल 1948 को विवाह कर लिया। शादी के बाद आप देखेंगे शारदा ने अपने नाम शारदा ने अपना नाम सविता अंबेडकर कर लिया, यानी कि जिससे उनकी पहली शादी हुई थी। उनकी डेथ 1935 में हो जाती है, लेकिन दोबारा ये शादी करते हैं 15 अप्रैल 1948 को, जिनका नाम था डॉक्टर शारदा। बाद में शारदा क्या करती है कि अपना नाम सविता रख लेती है, सविता अंबेडकर। ठीक है, अगर इनकी शिक्षा और प्रारंभिक जीवन की अगर हम बात करें भीमराव अंबेडकर की, तो अंबेडकर जी को स्कूल के दिनों में भी उन्होंने काफ़ी छुआछूत का सामना करना पड़ा और समाज के डर के चलते आर्मी स्कूल में ब्राह्मणों के बच्चों को अन्य पिछड़े वर्ग के बच्चों से अलग बैठाया जाता था। कालांतर में उन्होंने लिखा भी है कि कैसे उन्हें स्कूल में पानी पीने का मूल मूलभूत अधिकार तक नहीं मिला था और इसके लिए उन्होंने उन्हें चपरासी यानी कि पियून की आवश्यकता होती थी। यदि चपरासी नहीं है तो पानी भी नहीं मिलता था। और मुझे लगता है कि आपने अगर सरकारी स्कूलों से पढ़े हैं तो इस तरह का भेदभाव आप लोगों ने भी झेला होगा। ठीक है, यानी कि कहने का मतलब है कि आप समझ सकते हैं कि जब तक अगर स्कूल में पियून यानी कि चपरासी नहीं है तो उस दिन उन्हें पानी नहीं मिलता था, क्योंकि वो जो घड़ा था उसे छू नहीं सकते थे, यानी कि जो पानी की व्यवस्था थी उसे वो छू नहीं सकते थे। ठीक है, हालांकि उनके पिता के आर्मी में होने के कारण उनको अच्छी शिक्षा मिल गई थी, लेकिन साथ ही भीमराव अंबेडकर को जीव जीवन लक्ष्य भी मिल चुका था और उन्होंने तब ही ये दृढ़ दृढ़ निर्णय यानी कि दृढ़ निश्चित किया कर लिया था कि वो अपने समाज को मूलभूत अधिकार दिलाकर रहेंगे। उनकी एक तरह से आलोचना इसलिए की जाती है कि वो कहते हैं कि वो अपनी जाति के लिए केवल जिए हैं और उन्होंने जाति के लिए केवल वो किया हुआ है। तो देखिए ऐसा नहीं है। आप देखिए महिलाओं से उनका आप समझिए, फिर सामान्य वर्ग का हो या ओबीसी का हो या एसटी एससी का हो, जो आर्थिक रूप से सामाजिक रूप से पिछड़ा था उसके साथ वो हमेशा खड़े रहे। आप अगर इतिहास उनका पढ़ते हैं, उनकी आत्मकथा पढ़ते हैं, तब आपको मालूम चलेगा। अगर आप लोग केवल बिना पढ़े अगर आप देखते हैं तो आपको लगेगा कि भीमराव अंबेडकर साहब का एक तरफ झुकाव था, लेकिन ऐसा नहीं था। ठीक है, युवावस्था युवावस्था में आप देखेंगे अंबेडकर ने बहुत सी बाधाओं का सामना करके पढ़ाई को जारी रखा और अठारह सौ संतानवे में उनके परिवार के साथ वो बॉम्बे शिफ्ट हो गए और यहाँ उन्होंने एल्फिनस्टोन स्टोन हाई स्कूल में एडमिशन लिया और इस तरह उच्च शिक्षा प्राप्त करने वाले अपने वर्ग, अपने उस वर्ग के पहले व्यक्ति बन गए और जिस व्यक्ति प्रतिदिन छुआछूत जैसी समस्याओं का सामना करना था। यानी कि आप समझ सकते हैं कि जिनके पिताजी आर्मी में हैं, यानी कि आप कह सकते हैं कि ठीक ठाक स्थिति रही होगी, उनके साथ अगर भेदभाव किया जाता है तो आप समझ सकते हैं कि आम व्यक्ति के साथ क्या स्थिति होती होगी। 1907 में आप देखेंगे इन्होंने मैट्रिक की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने 1908 में उन्होंने एल्फिंस्टोन कॉलेज में प्रवेश लिया और फिर से वे पहली बार अपने वर्ग में किसी यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने वाले पहले व्यक्ति बन गए और उनका पूरा समाज उनकी इस सफलता से बहुत उत्साहित हो गया और इसके लिए उत्सव मनाने लगा। लेकिन उनके पिता इसके लिए आज्ञा नहीं दी और उनका मानना था कि सफलता उनके बेटे के सर पर चढ़ जाएगी। और आज भी तो आप देखते हैं कि आपके समाज में अगर कोई आगे निकलता है, कोई अच्छी परीक्षा पास करता है, तो आप लोग भी मिठाइयाँ बांटते हैं, खुशी मनाते हैं एक तरह से, ठीक है। 1912 का टाइम आता है, उन्होंने अपनी स्नातक की डिग्री पूरी की और स्नातक में उनके विषय, उनका विषय था इकोनॉमिक्स और राजनीति विज्ञान। और इसके बाद आप देखेंगे उन्होंने थोड़े समय के लिए बड़ौदा राज्य सरकार में नौकरी नौकरी भी की, जिसके बाद उन्हें बड़ौदा स्टेट स्कॉलरशिप मिल गई और जिससे उन्हें न्यूयॉर्क में कोलंबिया यूनिवर्सिटी जाकर पोस्ट ग्रेजुएट ग्रेजुएट करने का मौका मिला था। इस तरह आप देखेंगे 1913 में आंग, वो आगे की पढ़ाई के लिए अमेरिका चले गए और 1915 में देखेंगे आप उन्होंने अपना एमए समाजशास्त्र से इतिहास, फिलोसफी, एंथ्रोपोलॉजी में पूरा किया और 1916 में आप देखेंगे वो लंदन चले गए, जहां उन्होंने लंदन और स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स के साथ के साथ बार एट ग्रेज इन में दाखिला लिया। इस तरह अगले दो सालों में उन्होंने इकोनॉमिक्स में पीएचडी हासिल की। यानी कि आप कह सकते हैं कि कितने पढ़े लिखे थे और इसीलिए आप कह सकते हैं कि कानून मंत्री बनाया गया था उन्हें, उनकी यही योग्यता के कारण। आज तो आप देखते हैं कि किसी को अगर कानून मंत्री बनाया जाता है या स्वास्थ्य मंत्री बनाया जाता है तो दूर दूर तक उसका लेना देना नहीं होता है स्वास्थ्य विभाग से, समझ रहे हैं आप लोग, जिसे आप लोग वित्त मंत्री बना देते हैं। मैं आज की बात नहीं कर रहा हूं, देखिए मैं हमेशा आप समझ सकते हैं कि अटल बिहारी वाजपेयी के पहले आप जाएंगे, दो चार प्रधानमंत्री को आप छोड़ देंगे तो इसी तरह के प्रधानमंत्री आपको मिलेंगे जिन्हें मालूम ही नहीं है देश की अर्थव्यवस्था के बारे में, जिन्हें ना तो समाज के बारे में मालूम है, ठीक है। अंबेडकर की अगर हम लोग कैरियर की बात करें तो पढ़ाई पूरी करके 1917 में भारत लौटने पर उन्होंने प्रिंसली स्टेट ऑफ बड़ौदा के लिए डिफेंस सेक्रेटरी के लिए काम शुरू किया। यानी कि 1917 में वो पढ़ाई करके वापस आते हैं इंडिया, ठीक है। हालांकि इस काम के दौरान उन्हें काफ़ी अपमान और छुआछूत का सामना करना पड़ा और मिलिट्री मिनिस्टर का क्षेत्र छोड़ने के बाद उन्होंने प्राइवेट ट्यूटर और अकाउंटेंट के रूप में काम करना शुरू किया।
और उन्होंने कंसल्टेंसी बिजनेस शुरू किया जो कि सामाजिक स्थिति के कारण नहीं चल सका। फिर आप देखेंगे 1918 का समय आता है और 1918 में उन्होंने मुंबई के से Sydenham college of commerce and economics में पढ़ाने का काम किया, यानी कि टीचर का काम किया। उसके बाद उन्होंने वकालत का भी काम किया। उसके बाद आप देखेंगे जातिगत भेदभाव का शिकार बनने के कारण उन्हें अपने इस आसपास समाज के उत्थान की प्रेरणा मिली और इस कारण आप देखेंगे कोल्हापुर के महा महाराज की मदद से उन्होंने एक साप्ताहिक जनरल मूक नायक शुरू किया, जो कि हिंदुओं के कट्टर रीति रिवाजों की आलोचना करता था और राजनीतिज्ञों को इस असमानता के खिलाफ लड़ने के लिए प्रेरित करता था। देखिए, आप समझ सकते हैं कि अगर आप लोगों के साथ अगर कहीं भेदभाव होता है तो आप लोगों में भी गुस्सा होता है कि एक तरह से मुझे हटाना चाहिए इस भेदभाव को, ठीक है। फिर आप देखेंगे 1921 का समय आता है और इस समय पर्याप्त धन कमाने के बाद जो वो अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए लंदन चले गए और जहां उन्होंने लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में मास्टर्स की डिग्री हासिल की। फिर आप देखिए 1923 का समय आता है, उन्हें लंदन के बार एट ग्रेज इन में बुला लिया गया और दो वर्ष बाद उन्होंने इकोनॉमिक्स में D S D S D की डिग्री ली और लॉ की डिग्री पूरी करने के बाद वो ब्रिटिश बार में बैरिस्टर बन गए। ये कब की बात है? 1923 की बात है। आप देखेंगे 1921 तक अंबेडकर प्रोफेशनल इकोनॉमिक्स थे और उन्होंने हिल्टन यंग कमीशन में प्रभावशाली पेपर भी लिखे थे और जिसमें आप देखें कि रिजर्व Bank ऑफ इंडिया का आधार तैयार किया। और ये भी माना जाता है कि जो आपकी केंद्रीय Bank है ना, RBI, reserve bank of India, इसकी स्थापना में भीमराव अंबेडकर का बहुत बड़ा योगदान रहा है, ठीक है। और 1923 में आप देखेंगे उन्होंने the problem of rupee its origins origins and solution में उन्होंने रुपये की प्राइस स्टेबिलिटी के महत्व को समझाया और उन्होंने भी बताया कि कैसे भारतीय अर्थव्यवस्था को सफलतापूर्वक आगे ले जाया जा सकता है। और भारत लौटने पर उन्होंने देश के लिए लीगल प्रोफेशनल के रूप में काम करना भी शुरू कर दिया। और आप समझ सकते हैं, मैं बता रहा हूं कि उस समय बहुत सारी प्रॉब्लमें थी, क्योंकि अंग्रेज किस तरह के से हमें छोड़ के चले गए थे, हमारे सामने कितनी सारी समस्याएं खड़ी हुई थी। इन समस्याओं से निकालने का काम आप समझ सकते हैं कितना मुश्किल था, लेकिन फिर भी आप समझिए इन्हीं के योगदान के कारण इन सभी व्यक्तियों के ये समस्याओं का समाधान हुआ। आप कह सकते हैं कि संविधान बनाने में कितना बड़ा दिमाग क्या-क्या लगा होगा। आप समझिए कि आज अधिकार अगर दिए गए हैं, महिलाओं को अधिकार देने की बात की गई है, तो उस समय के लोगों की कितना दूरदर्शी सोचते थे कि इस तरह की घटनाएं घटेंगी आने वाले समय में।
समझ रहे हैं आप लोग? तो ये हाल था। 1920 तक आप देखेंगे उन्होंने अपनी जाति के लोगों की हितों की रक्षा में काम करने के लिए सक्रिय कदम उठाने शुरू कर दिए और उन्होंने बहुत से विरोधी रैलियां, भाषण आयोजित किए और लोगों को छुआछूत के खिलाफ आने वाले आने की को प्रेरित किया और पब्लिक के लिए उपलब्ध टैंक से पानी पीने के अधिकार को समझाया एवं प्रेरित किया कि उन्होंने मनुस्मृति को जलाया जो कि जातिवाद का समर्थन करती थी। आप समझ सकते हैं कि अगर उन्होंने एक तरह से किसी जाति का अगर पक्ष लिया तो दूसरी जाति का विरोध नहीं किया, दूसरी जातियों में आप कहिए कि जो एक तरह से गलत था उसी का विरोध किया उन्होंने। ठीक है, 1924 में आप देखेंगे उन्होंने अस्पृश्यता और छुआछूत को पूरी तरह से समाप्त करने के लक्ष्य के साथ बहिष्कृत हितकारिणी हितधारिणी सभा की स्थापना की और इस संस्था का मुख्य उद्देश्य था कि पिछड़े वर्ग को शिक्षा उपलब्ध करवाना और सामाजिक आर्थिक प्रगति दिलाना था और इसका मुख्य सिद्धांत समाज को शिक्षित, उत्साहित और व्यवस्थित करना था। आप समझ रहे हैं, यहाँ कोई जाति का शब्द नहीं दिया गया है, पिछड़े वर्ग को, यानी कि जो आर्थिक और सामाजिक रूप से पिछड़ा हुआ है उनको आगे लाना। ठीक है, आप देखेंगे 1925 में उन्हें ऑल यूरोपियन साइमन कमीशन के अंतर्गत बॉम्बे प्रेसिडेंसी कमेटी में चुना गया और कमीशन रिपोर्ट को कांग्रेस ने स्वीकार नहीं किया क्योंकि वो स्वतंत्र भारत के लिए अपना खुद का संविधान चाहती थी। भीमराव अंबेडकर साहब ने एक महाद आंदोलन भी चलाया था। महाद 1927 में उन्होंने छुआछूत के खिलाफ बहुत से सक्रिय अभियान शुरू किए और अपना पूरा समय इसी लक्ष्य को देने लगे। उस समय आप देखेंगे दलितों के लिए विपरीत स्थितियां और समाज समाज में व्याप्त असमानता के कारण मन में आक्रोश होते हुए भी हिंसा का मार्ग अपनाने के स्थान पर उन्होंने गांधी जी के मार्ग को अपनाया और सत्याग्रह अभियान अभियान के तहत छुआछूत के अधिकार, जल स्रोत से पानी लेने और मंदिर में घुसने की आज़ादी देने की वकालत की। और अंबेडकर ने महाराष्ट्र के महाद में एक सत्याग्रह शुरू किया जिसे आप लोग महाद सत्याग्रह के नाम से जानते हैं। यह सत्याग्रह गांधी की दांडी मार्च के भी तीन साल पहले हुआ था और दलितों को पानी पीने पानी पीने का पानी मिले ये इस सत्याग्रह का मुख्य उद्देश्य था। और दलितों के कुछ लोगों के साथ समूह में उन्होंने महाद के चौहार झील में पानी पिया था जो कि दलितों और सूदों के लिए निषेध की की गई थी। और उन्होंने कहा कि हम चौहार झील पानी पीने के लिए नहीं जा रहे, बल्कि हम भी इंसान हैं और इस कारण ये हमारा अधिकार है। इस सत्याग्रह का उद्देश्य यही कि हमें समानता का अधिकार मिल सके।
यानी कि आप समझ सकते हैं कि पानी पीने के लिए भी आप किसी झरने पर या कुएं पर नहीं जा सकते थे। इसका अधिकार भी एक तरह से आप कह सकते हैं कि भीमराव अंबेडकर साहब की ही देन है। और आप देखेंगे 1930 में आप देखेंगे 15,000 अछूत लोगों को के साथ अहिंसापूर्वक आंदोलन करते हुए कालाराम मंदिर भी गए, कालाराम मंदिर भी गए। फिर आप देखेंगे 1932 में उनकी बढ़ती लोकप्रियता को देखते हुए लंदन में सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से निमंत्रण मिला। और याद रखिए तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले भीमराव अंबेडकर ही थे, ठीक है। और अंबेडकर का विश्वास था कि अछूतों को न्याय तभी मिल सकता है जब उन्हें पृथक मतदाता बनाया जाए। अंग्रेज भी उनके पृथक मतदाताओं यानी कि सेपरेट इलेक्टो इलेक्टोरेट की बात पर सहमत हो गए, लेकिन महात्मा गांधी ने इस प्लान का विरोध किया और गांधी जी के उपवास शुरू करने के पर हिंदू समाज में अस्थिरता की स्थिति उत्पन्न हो गई। और अंबेडकर कट्टर हिंदू और दलित दो वर्गों में हिंदुओं के विभाजन को देखते हुए गांधी की बात पर सहमत हुए और उन्होंने एक संधि की जिसे पूना पैक्ट कहा जाता है, जिसके अनुसार सेंट्रल काउंसिल ऑफ स्टेट्स और क्षेत्रीय विधानसभा में स्पेशल इलेक्टोरेट के स्थान पर पिछड़े वर्ग को आरक्षण देने की बात मानी गई। आप समझ सकते हैं कि उन्होंने गांधी जी का एक सिद्धांत हुआ करता था, अगर उन्हें अगर उन्हें कोई अपनी बात मनमानी होती थी तो वो उपवास करने लगते थे, धरना प्रदर्शन एक तरह से उपवास ही धरना करने लगते थे, तो लोग उनकी सेहत को लेकर या उनकी आप समझ सकते हैं कि बात मान लेते थे आराम से। और उनका भी गांधी जी का भी सही कहना था कि अगर एक जाति को आप लोग बांट देंगे तो और भेदभाव बढ़ जाएगा, हिंदू भी आप समझ सकते हैं कि दो धाराओं में बंट जाएंगे। इसलिए आप समझिए कि जो पिछड़े हुए हैं, आर्थिक सामाजिक रूप से जो पिछड़े हुए हैं, उन्हें एक तरह से आरक्षण देने की बात की गई, फिर चाहे वो किसी भी जाति का हो, ठीक है। और मुझे लगता है कि वही सिद्धांत है कि आज आप देख रहे हैं कि सामान्य वर्ग को भी आरक्षण मिल गया है, जो पिछड़ा हुआ है एक तरह से, जो गरीब है, आप समझ रहे हैं आप लोग। वास्तव में आप देखेंगे अंबेडकर भी स्वतंत्रता चाहते थे, लेकिन उनका मानना था कि ये काफ़ी नहीं है कि हमें स्वराज मिले और इसके साथ ही ये सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि स्वराज का लाभ प्रत्येक व्यक्ति को मिले। आप समझ सकते हैं कि यहाँ भी उन्होंने किसी जाति का नाम नहीं लिया है, वो सभी की बात कर रहे हैं यहाँ भी, ठीक है। उनकी देखिए, अगर आप उनका इतिहास नहीं पढ़ते हैं तो मुझे लगता है कि आप उनकी विचारधारा को नहीं समझ पाते हैं। आप आप कहिए कि आप लोग श्यामा प्रसाद मुखर्जी की विचारधारा को आप कह सकते हैं कि, या फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल की विचारधारा को कि एक हिंदुत्ववादी थे, ये मुस्लिमों से नफरत करते थे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप उनका इतिहास पढ़ेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि वो सभी के पक्ष में थे।
ठीक है, 1935 में आप देखेंगे उन्हें गवर्नमेंट लॉ कॉलेज की प्रिंसिपल के पद पर नियुक्त किया गया और जिस पर आप देखेंगे दो साल तक रहे वो। इसके बाद उन्होंने एक स्वतंत्र मजदूर पार्टी की स्थापना भी की है और इस पार्टी ने उन्नीस सौ सैंतीस में हुए बॉम्बे इलेक्शन में न केवल भाग लिया बल्कि चौदह सीटें भी जीती थी। ये भी कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है आपके इससे ओ एन डी एग्जाम हो या कई बार आप देखते हैं कि आपका UPSC या स्टेट PCS सिविल सर्विस में इस तरह के प्रीलिम्स होते हैं, उनमें भी इस तरह के डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं। ठीक है, तो याद रखिए जो स्वतंत्र मजदूर पार्टी थी इसकी स्थापना आपका भीमराव अंबेडकर साहब ने की थी। ठीक है, जैसे ही भारत स्वतंत्र हुआ उन्होंने अपनी राजनीतिक पार्टी को अखिल भारतीय दलित जाति फेडरेशन में बदल दिया। हालांकि पार्टी ने उन्नीस सौ छियालीस में भारत की कॉन्स्टिट्यूसी असेंबली चुनाव में अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। उन्होंने वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में मजदूरों के मंत्री के रूप में काम किया और ये उनकी उनकी शिक्षा के प्रति लगन, मेहनत और तीव्र बुद्धिमत्ता का परिणाम था। उन्हें स्वतंत्र भारत के कानून मंत्री बनने का और संविधान निर्माण का मौका भी मिला हुआ था। आप समझ सकते हैं कि उनकी पार्टी को अच्छा कोई प्रदर्शन खास अच्छा नहीं मिला, फिर भी उन्हें देखिए आगे कितने अच्छे अच्छे पद दिए गए। और उसके बाद आप देखेंगे उनके बनाए संविधान के कारण देश में सामाजिक असमानता की समाप्ति हुई और इसके इससे नागरिकों को धर्म धर्म की स्वतंत्रता मिली, अस्पृश्यता दूर हुई, महिलाओं के अधिकारों की रक्षा हुई और नौकरी के लिए आरक्षण और शिक्षा के समान अधिकार देश के हर वर्ग को मिलने लगा। यही आप लोगों को तीन डेट बता देता हूँ क्योंकि कई बार क्वेश्चन इनसे पूछ लेता है, कई बार सामान्य जानकारी के लिए भी आपको मालूम होना चाहिए। पहला आपको पंद्रह अगस्त मालूम होना चाहिए, दूसरा आप छब्बीस नवंबर मालूम होना चाहिए, तीसरा छब्बीस जनवरी। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आपको आज़ादी मिली थी, जिसे आप लोग स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। छब्बीस नवंबर को आप लोग संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कुछ प्रावधानों के साथ आपका संविधान लागू हुआ था। और तीसरी छब्बीस जनवरी, जिसे आप लोग गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। आप जानते हैं कि पूरा संविधान आपका एक तरह से छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू किया गया था, तो इस दिन से आप लोग गणतंत्र के रूप में व्यवस्थित हो गए थे। ठीक है, आप देखेंगे अंबेडकर ने स्वतंत्र भारत में संविधान के निर्माता के रूप में मुख्य भूमिका तो निभाई ही। इसके अलावा आप देखेंगे देश में वित्त आयोग की स्थापना में भी उनका मदद, उनकी उन्होंने मदद की थी और उनकी बनाई नीतियों के कारण ही देश में आर्थिक और सामाजिक दोनों क्षेत्रों में प्रगति की और उन्होंने देश में स्थिर और मुक्त अर्थव्यवस्था पर जोर भी दिया। फिर आप देखिए कि उन्नीस सौ इक्यावन में उनके द्वारा प्रस्तावित हिंदू संहिता विधेयक की अनिश्चितकालीन रोक के बाद उन्होंने मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने लोकसभा की में सीट के लिए चुनाव लड़ा लेकिन हार गए। बाद में उन्हें राज्यसभा में नियुक्त किया गया और जिसमें जिसमें से उनकी मृत्यु के तक वह सदस्य बने रहे। और आप समझ सकते हैं कि उनकी अगर पार्टी को हार का सामना करना पड़ रहा तो कौन ने उन्हें मतलब राज्यसभा में भेजा होगा।
समझ रहे हैं आप लोग? तो बड़ी सोचने वाली बात है कि भले ही मतलब आप सोचिए, लेकिन उस समय योग्यता की एक तरह से पहचान थी और उसका सम्मान था। ठीक है, अगर अंबेडकर द्वारा किए गए महत्वपूर्ण कार्यों की अगर हम बात करें तो अंबेडकर को दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के संविधान को तैयार करने में दो साल ग्यारह महीने का समय लगा। दो ग्यारह अठारह यानी कि दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन का समय माना जाता है। और उन्हें भारतीय संविधान का पिता भी आप लोग कहते हैं। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जीवन जानने के लिए एक तरह से आप लोग उस प्लेलिस्ट सूची को जरूर देख लें। ठीक है, उसी में आपका इनका पढ़ाया भी हुआ है। अंबेडकर ने उस समय उपलब्ध विभिन्न संविधानों का शोध भी किया था और तीन साल से कम समय में एक संविधान तैयार करना एक बड़ी उपलब्धि मानी जाती है। और आप समझ सकते हैं कि एक तरह से इन्होंने कई देशों के संविधान का एक तरह से एक पढ़ा था, इन्होंने उस संविधान को समझा था एक तरह से। आप समझ रहे हैं, यही बात रही। भारत में आप देखेंगे बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं के अग्रदूत के रूप में इन्हें जाना जाता है। अंबेडकर ने दामोदर घाटी परियोजना, भाखड़ा नांगल बांध परियोजना, सोन नदी घाटी परियोजना, हीराकुंड बांध परियोजना की शुरुआत की थी। तो आप समझ सकते हैं कि बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं में भी इनका काफी योगदान रहा है। देखिए, बहुउद्देशीय परि नदी घाटी परियोजनाओं कहने का मतलब ये होता है कि एक से ज़्यादा उद्देश्य होते हैं, सिंचाई, पीने की व्यवस्था, बिजली, इस तरह की जो भी एक से ज़्यादा उद्देश्य होते हैं उसे ही आप लोग बहुउद्देशीय कहते हैं। ठीक है, आप जानेंगे उन्होंने केंद्रीय और राज्य स्तर पर दोनों में सिंचाई परियोजनाओं के विकास की सुविधा के लिए केंद्रीय जल आयोग की भी स्थापना की थी। आप समझ सकते हैं कि सिंचाई की व्यवस्था हमारे अभी भी आप कई क्षेत्रों में जाएंगे तो मानसून का जुआ कहा जाता है खेती को, क्योंकि आप जानेंगे अगर मानसून सही रहा तो फसल हो जाती है, अगर मानसून सही नहीं रहा तो फसल बर्बाद हो जाती है। तो आप समझ सकते हैं अगर उन्हें भी सिंचाई की सुविधा मिलने लगे पूरी तरह से तो आप समझिए कितना वो भी किसान आगे निकल जाएंगे। भारत में के बिजली क्षेत्र के विकास को बढ़ावा देने के लिए अंबेडकर ने जल विद्युत और थर्मल पावर स्टेशनों की क्षमता का पता लगाने और स्थापित करने के लिए केंद्रीय तकनीक पावर बोर्ड और केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण की स्थापना भी की थी। उन्होंने भारत में ग्रिड सिस्टम, जिसे भारत अभी भी निर्भर करता है, और प्रशिक्षित विद्युत इंजीनियरों की आवश्यकता पर बल दिया था। समझ रहे हैं आप लोग? अंबेडकर जब 1942 से 1946 के समय में labour in the viceroy council में सदस्य थे, तब उन्होंने मजदूरों के उत्थान के लिए बहु बहुत से कार्य भी किए। उसके बाद आप देखेंगे कि उन्होंने नवंबर 1942 में नई दिल्ली में हुए इंडियन लेबर कॉन्फ्रेंस के सातवें सेशन में काम करने की अवधि 12 घंटे से कम करके 8 घंटे कर दी है। आप देखते हैं ना जो बार 8 घंटे ड्यूटी आप लोगों को करनी पड़ती है, ये भी आप कह सकते हैं कि उन्हीं की एक तरह से देन है। वरना आप समझ सकते हैं कि 12 घंटे भी आप लोगों से काम करवाया जाता था, उतनी ही वेतन दी जाती थी। समझ रहे हैं?
उन्होंने ट्रेड यूनियन को भी मजबूत किया और पूरे भारत में रोजगार के आदान प्रदान की संभावना विकसित की। इसके अलावा आप देखेंगे उन्होंने भारत की महिला श्रमिकों के लिए कई कानून भी बनाए हुए हैं, जिसमें आप देखेंगे खान मातृत्व लाभ, महिला श्रम कल्याण निधि, महिला और बाल श्रम संरक्षण अधिनियम, ये सभी शामिल थे। यानी कि महिलाओं के लिए भी आप कह सकते हैं कि बहुत सारे काम किए हुए थे। मैं बार बार आप लोगों से कह रहा हूं कि उनकी एक तो जाति के कारण और उस जाति को बढ़ावा देने के कारण आप लोग उन्हें एक तरह से कोसते रहते हैं। और आप क्या कहते हैं कि व्हाट्सअप फेसबुक पे जो भी उनका इतिहास आ जाता है उसी से आप लोग इतिहास पढ़ लेते हैं। देखिए वो एक ऐसा इतिहास है कि जो एक पार्टी या कोई व्यक्ति उसे गढ़ देता है और झूठा आप लोगों तक पहुंचा देता है, समझ रहे हैं? वरना आप लोग समझ सकते हैं कि वो उन्होंने किसी एक जाति का नाम लेकर दूसरी जाति को नीचा नहीं दिखाया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। जब भारत की संसद में ने comprehensive comprehensive Hindu code bill का को नजरअंदाज किया तो अंबेडकर ने कानून मंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया। जो आप हिंदू कोड बिल जानते हैं, ये भी एक तरह से आप कह सकते हैं कि आपके भीमराव अंबेडकर की ही then है। वास्तव में आप देखें कि बिल महिलाओं के सशक्तिकरण और समानता के उद्देश्य से बनाया गया था। इस बिल के दो मुख्य उद्देश्य थे। पहला, इसमें हिंदू महिलाओं को उनका सम्मान और अधिकार दिलाना था। दूसरा, उनका सामाजिक उत्थान भी करना था। इस बिल में आप देखेंगे मुख्य बिंदु थे, महिलाओं को अपनी पैतृक संपत्ति में अधिकार मिल सकता था, वो तलाक ले सकती थी और लड़की गोद ले सकती थी। यदि विवाह में स्थिरता नहीं है तो महिला और पुरुष दोनों ही तलाक लेने का अधिकार रखते थे। विधवा और तलाकशुदा महिलाएं पुनर्विवाह भी कर सकती थी। बहुविवाह यानी कि पॉलीगेमी निषेध था, यानी कि बहु बहुविवाह पर रोक थी। अंतरजातीय विवाह और किसी भी जाति के बच्चे को गोद लिया जा सकता है। आप समझ सकते हैं कि उस समय इस तरह की व्यवस्थाओं के बारे में सोचना एक बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है। महिलाओं के उत्थान में आप कह सकते हैं कि भीमराव अंबेडकर साहब का बहुत बड़ा योगदान रहा है। पर आप जानते हैं कि अंबेडकर पहले हिंदू थे, लेकिन बाद में आप जानते हैं कि उन्होंने बौद्ध धर्म अपनाया। तो अंबेडकर जब श्रीलंका गए तब उन्होंने बौद्धिस्ट स्कॉलर के ज्ञान सुना और बुद्धिज्म पर एक किताब लिखी। इसके बाद आप देखेंगे कि उन्होंने अपना धर्म परिवर्तन कर लिया और हिंदू धर्म छोड़कर बौद्ध धर्म अपना लिया। उन्होंने 1955 में भारतीय बौद्ध महासभा की स्थापना की और 1956 में अपनी किताब का पूरा काम पूरा किया, जिसका नाम था दी बुद्धा एंड हिज धर्म। हालांकि ये किताब उनके मरणोपरांत आप देखेंगे मरोड़ाम मरने के बाद एक तरह से प्रकाशित की गई। सरदार वल्लभ भाई पटेल का जीव एक तरह से जीवन परिचय बार बार वो क्या है लाइन छप गई है। जैसे ही उन्होंने बौद्ध धर्म अपनाया तो उनके पीछे आप देखेंगे एक तरह से पांच लाख, कितना पाँच लाख लोगों ने भी अपना धर्म बदल लिया। भारत में ये तब का सबसे बड़ा धर्म परिवर्तन था। उन्होंने बुद्ध के स्थान, जन्म स्थान भारत में बौद्ध धर्म को पुनर्जीवित करने का प्रयास किया। आप समझ सकते हैं कि बौद्ध धर्म में कितनी अच्छाइयाँ हैं, और आप बुद्ध को अगर पढ़ा होगा आप लोगों ने, उनकी भी हम लोगों ने Biography कवर की हुई है, आप जाकर पढ़ सकते हैं। जो आप जानते हैं अहिंसा की बात की जाती है, जो गांधी जी अहिंसा की बात करते हैं, हमारे देश में बहुत पहले से बात की जाने लगी थी। बौद्ध धर्म हो या आप समझ सकते हैं जैन धर्म हो, उनमें भी ऐसी बातें की गई हैं। ठीक है, अंबेडकर द्वारा लिखी गई अगर हम लोग किताबों की बात करें तो उन्होंने एक ही एक किताब की दी इनहेलिसन कास्ट विकसित की, जिसमें उन्होंने हिंदुओं की कुरीतियों और नेताओं की काफ़ी भर्त्सना यानी कि बुराई की, और इसके बाद उन्होंने शूद्र कौन थे इस बात को समझाते हुए एक किताब लिखी। अंबेडकर द्वारा हिल्टन यंग कमीशन जैसे भारतीय करेंसी और फाइनेंस पर बने रॉयल कमीशन के नाम से भी जाना जाता है, को सौंपी गई। गाइडलाइन के अनुसार रिजर्व Bank का गठन हुआ था, और यह सब उन्होंने अपनी किताब the problem of the rupee its origin and its solution में भी लिखा था। इसके अलावा निम्न किताबें आप देखेंगे, यानी कि आरबीआई जो आप देखते हैं इसकी स्थापना में आप कहिए कि एक तरह से भीमराव अंबेडकर साहब का ही योगदान रहा है। 1916 में एक किताब इन्होंने लिखी थी कास्ट इन इंडिया और घर मैकेनिज्म जेनेसिस एंड डेवलपमेंट। दूसरी आप देखेंगे 1920 में इन्होंने लिखी मूक नायक। फिर आप देखेंगे 1923 में इन्होंने the problem of of the rupiah its origin and its solution. फिर आप देखेंगे 1927 में एक बहिष्कृत भारत, 1930 में आप देखेंगे जनता, ये साप्ताहिक था, और 1936 में आप देखेंगे the इनहेलेशन ऑफ कास्ट, उन्नीस सौ उनतालीस में आप देखेंगे फेडरेशन वर्सेस फ्रीडम, 1940 में आप देखेंगे थॉट्स ऑन पाकिस्तान, और 1943 में रनाडे, गांधी और जिन्ना। 1943 में ही आप देखेंगे mister Gandhi and emancipation of untouchable. 1945 में आप देखेंगे इसमें bright Congress and Gandhi have in to the untouchables. 1945 में आप देखेंगे पाकिस्तान या भारत का विभाजन, ये भी इनकी ही बुक्स थी एक तरह से, ठीक है। फिर आप 1947 में आप देखेंगे तो स्टेट्स ऑफ माइनॉरिटी, 1948 में आप देखेंगे हु आर शूद्र। फिर 1948 में ही आप देखेंगे महाराष्ट्र is a linguistic province. 1956 में आप देखेंगे बुद्धा या फिर कार्ल मार्क्स। उन्नीस सौ सत्तावन में आप देखेंगे the Buddha and his Dhamma. 2008 में आप देखेंगे इनकी एक पुस्तक एक तरह से आई थी, riddles in Hinduism Manu and the Sudra. ठीक है, ये बाद में आती रही उनकी मरने के बाद, एक तरह से आप कह सकते हैं कि छोड़ गए होंगे, उसी को प्रकाशित किसी ने करवा दिया। अंबेडकर यह भी जानते थे कि रुपये की समस्या अंततः घरेलू मुद्रास्फीति की समस्या से जुड़ी हुई है और अपनी थीसिस थीसिस की पुस्तक संस्करण की प्रस्तावना में उन्होंने लिखा भी था कि रुपये को तब तक स्थिर नहीं किया जा, जाएगा जब तक कि हम इसकी सामान्य क्रय शक्ति को स्थिर ना करें। और जवाहरलाल नेहरू ने एक तरह से इसे आप देखेंगे आगे काफ़ी उस पर योगदान भी दिया। अंबेडकर से जुड़े कुछ इनके आप कहिए कि रोचक तथ्य हैं, तो आप देखेंगे 1935-36 में जब अंबेडकर अमेरिका और यूरोप से लौटे तो उन्होंने 20 पेज की एक ऑटोबायोग्राफी लिखी, वेटिंग वेटिंग फॉर वीजा। एक किताब थी जिसमें उन्होंने अपने बचपन के छुआछूत के अनुभवों को लिखा और कोलंबिया यूनिवर्सिटी में किताब को टेक्स्ट बुक के रूप में काम में लिया गया। अंबेडकर ने आप देखेंगे संविधान में 370 की धारा का विरोध किया था जो जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा देती थी। आप कह सकते हैं कि जो 370 पर आप देखते हैं ना, जम्मू कश्मीर को स्पेशल राज्य का दर्जा मिला हुआ था। स्पेशल कहने का मतलब है कि उसके आप समझिए कि बहुत सारे उसे अधिकार मिले हुए थे, तो उसी की बात की जा रही है। इसके खिलाफ थे एक तरह से आप कह सकते हैं भीमराव अंबेडकर साहब। उन्होंने साफ कहा था कि ये राष्ट्र की एकता और संप्रभुता के विरुद्ध है। अंततः गोपाला स्वामी अयंगर ने तैयार किया था इसे, ठीक है। और डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर भारत के पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने विदेश से इकोनॉमिक्स में पीएचडी ली थी और वो एकमात्र ऐसे व्यक्ति थे जिनका लंदन म्यूजियम में कार्ल मार्क्स के साथ स्टेच्यू लगा हुआ है। आप समझ सकते हैं कि हम ही नहीं, दुनिया उन्हें मान रही है, ठीक है। इसी तरह आप देख सकते हैं कि गांधी को हम ही नहीं मानते हैं, दुनिया उनके कदमों पर पद चिन्हों पर चलने की बात कर रही है। देखिए, आप सभी जानते हैं कि मार काट से कुछ नहीं रखा हुआ है। हिंसा का रास्ता अपनाकर आप लोग भले एक समय के लिए जीत जाएं, लेकिन अंततः हार होगी। समझ रहे हैं? वो कहते हैं ना कि आंख के बदले आंख दुनिया को अंधा कर देगी, तो आप समझ सकते हैं। अंबेडकर ने न केवल स्वतंत्रता के पहले देश के गठन में मुख्य भूमिका निभाई, बल्कि उनकी दूरदर्शिता और विचारों का लाभ स्वतंत्रता के बाद भी कई वर्षों तक देश को मिला। और उसके बाद आप देखेंगे, इसे इस ऐसे समझा जा सकता है कि जहां तिरंगे में अशोक चक्र को जगह देने का श्रेय भी अंबेडकर को ही जाता है। जो अशोक चक्र आप देखते हैं ना तिरंगे में अपने में, उसे लाने का एक तरह से आप कह सकते हैं कि श्रेय आपके भीमराव अंबेडकर साहब को ही जाता है। वह स्वतंत्रता के 45 वर्षों बाद 2000 सन 2000 में बिहार और मध्य प्रदेश से झारखंड और छत्तीसगढ़ बनने के पीछे भी उनके द्वारा दिया गया सुझाव ही था। वास्तव में 1955 में विकासित किताब थॉट्स ऑन लिंग्विस्टिक स्टेट्स यानी कि भाषाई आधार पर राज्य गठन मध्य प्रदेश और बिहार को अलग करने का सुझाव दिया था। 2016 में आप देखेंगे एनडीए मोदी सरकार का नोटबंदी का निर्णय भी अंबेडकर की किताब प्रॉब्लम्स ऑफ रूपी से प्रेरित था, जो अंबेडकर की सबसे ज़्यादा बिकने वाली किताबों में शामिल है। तो इन किताबों को भी आप लोग याद रखिए, कई बार आपका डायरेक्ट पूछ लेगा आपसे। अगर हम इनकी डेथ की बात करें तो जीवन के अंतिम वर्षों में भीमराव अंबेडकर का स्वास्थ्य एक तरह से बिगड़ने लगा था और 1948 में उन्हें डायबिटीज हो गई थी और जिसके बाद कारण आंखों की रोशनी भी कम होने लगी थी। डायबिटीज और खराब स्वास्थ्य से जूझते हुए उन्होंने 6 दिसंबर 1956 को नींद में अंतिम सांस की ली और मृत्यु से पहले ही वो बौद्ध हिंदू धर्म छोड़कर बौद्ध धर्म अपना चुके थे, इसलिए उनका अंतिम संस्कार आप देखेंगे बौद्ध धर्म के अनुसार किया गया, जिसमें हजारों की संख्या में उनके समर्थक और अनुयायी शामिल हुए और 1990 में उन्हें मरणोपरांत भारत रत्न भी दिया गया। आप जानते हैं कि भारत रत्न के बारे में वो भी दिया गया, ठीक है। तो ये आप समझ सकते हैं यहाँ इनका अंत होता है। इनके धरोहर के बारे में भी आप लोग देख लीजिए। उनके जन्मदिन पर सरकारी अवकाश होता है, आप सभी जानते हैं। इस दिन को अंबेडकर जयंती या भीम जयंती के रूप में भी मनाते हैं और दुनिया भर में भी मनाई जाती है। हमारे यहाँ के भी आप समझिए, चाहे वो किसी भी पार्टी के नेता हों, सभी मनाते हैं। जो आप समझ सकते हैं कि को किसी भी विचारधारा की बात करते रहते हो, लेकिन इनकी जयंती जरूर मनाते हैं, ठीक है। अंबेडकर के दिल्ली के 26 अलीपुर रोड वाले घर में मेमोरियल की स्थापना भी की गई है। नागपुर में उनके नाम पर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट भी है। इसके अलावा देखेंगे पूरे देश में उनके नाम पर विश्वविद्यालय, अस्पताल, ब्रिज, स्कूल, चौराहे, सड़क इत्यादि भी हैं, ठीक है। धर्म, हिंदू धर्म के विरोध के कारण उन्हें बहुत वर्षों तक विरोध का सामना भी करना पड़ा था, लेकिन 2000 सन 2012 में हिस्ट्री टीवी और सीएनएन आईपीएन द्वारा आयोजित नेशनल पोल में उन्हें ग्रेटेस्ट इंडियन के लिए नामांकित किया गया। उन्हें 20 लाख के पास वोट मिले और उन्होंने उन्होंने इकोनॉमिक्स में भी काफ़ी अच्छा काम किया था। नोबेल प्राइज विजेता अमर्त्य सेन ने कहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए दिए गए उनके योगदान को कभी नहीं भुलाया जा सकता है। आप जानते हैं अमर्त्य सेन को हमारे बहुत बड़े अर्थशास्त्री हैं और इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला हुआ है, तो इन्होंने भी माना है कि काफ़ी इनका योगदान रहा था।
अगर हम बात करें इनके विचारों की, क्योंकि इनके विचार भी आप लोग कई बार निबंध लिखते हैं, आंसर लिखते हैं, राइटिंग करते हैं, तो आप लोग इन विचारों को वहाँ आप शामिल कर सकते हैं। ठीक है, मैं समाज में प्रगति का मानक उनके उसमें रहने वाली महिलाओं की प्रगति को मानता हूँ। यानी कि कहने का मतलब उनका सीधा सा है कि अगर जहाँ महिलाओं की स्थिति अच्छी है वो समाज अच्छा है। ठीक है, यदि मैंने देखा कि संविधान गलत उपयोग हो रहा है तो मैं भी पहला व्यक्ति होऊँगा जो इसे जला देगी देगा। यानी कि कहने का मतलब है कि संविधान का अगर गलत उपयोग होने लगे तो उसका कोई मतलब भी नहीं रहेगा। पति पत्नी के मध्य दोस्ती का संबंध होना चाहिए, ये भी किसने कहा था? भीमराव अंबेडकर ने। जो धर्म स्वतंत्रता, समानता और बंधुता सिखाता है मुझे वो धर्म पसंद है। यहाँ मुझे लगता है कि एक बात और आपको याद रखनी होगी, आप समझिए धर्म कोई भी लड़ना नहीं सिखाता है, फिर चाहे हिंदू धर्म हो, बौद्ध धर्म हो या जैन धर्म हो, मुस्लिम, ईसाई, कोई भी धर्म हो। लेकिन आप समझिए कि इसके जो धर्म गुरु हैं, जो ठेकेदार हैं एक तरह से आपके ये, वो लड़ना सिखाते हैं। वरना आप समझिए कि कोई भी किताब उठा के देखिए आप लोग, भगवत गीता, रामायण, या फिर आप कुरान उठा के देखिए, या और भी आप लोग जो भी बुक्स जिसकी भी है, उसमें कहीं आप लोगों को ये नहीं मिलेगा कि मरना काटना सिखाता हो। ये तो ये अपने हिसाब से लोगों ने अपने मतलब के लिए इस तरह की आप कह सकते हैं कहानी गढ़ दी गई। जरूरी नहीं कि जीवन लंबा हो, जरूरी है कि जीवन महान हो। कहने का मतलब आप समझ रहे हैं यहाँ कि आप समझते हैं कि कोई 500 साल जी जाएगा तो क्या मतलब है उसका? देखिए आपके कर्म निर्धारण करते हैं कि आगे इतिहास में आपको जगह मिलेगी या नहीं मिलेगी, लोग आपको याद करेंगे या नहीं करेंगे। आप समझते हैं कि कई लोग 150 साल जी जाते हैं, कुछ नहीं उखाड़ पाते हैं, केवल अपने लिए जीते हैं। कोई आप जानते हैं कि 20 साल, 25 साल, 30 साल में अपना नाम कर जाता है, इतिहास में लोग उसकी आने वाले समय में पूजा करते हैं। समझ रहे हैं? हालाँकि मेरा जन्म हिंदू के रूप में हुआ था, लेकिन मैं ये सुनिश्चित करूँगा कि हिंदू के रूप में ना मरूं। यानी कि आप समझ सकते हैं कि इन्होंने बौद्ध धर्म मनो, मनुष्य के लिए धर्म है और धर्म के लिए मनुष्य नहीं है। ये भी किसने कहा था? आपके भीमराव अंबेडकर साहब ने। तो इन सभी पॉइंटों को आप लोग याद रखिएगा, इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस तो पूछे जाते रहते हैं। वैसे भी मुझे लगता है कि आपको सामान्य जानकारी के लिए भी आपको मालूम होना चाहिए। जब आपके नेता इनके नाम पर रोटियाँ सेकते हैं, वोट बैंक बटोरते हैं, तब कम से कम आप लोगों को इनके बारे में मालूम तो होना चाहिए कि किस विचारधारा की बात की जा रही है, कौन से गांधी की बात की जा रही है। आप समझ सकते हैं कांग्रेस गांधी की बात करती है, लेकिन गांधी की विचारधारा से इनका कोई लेना देना नहीं दूर दूर तक, दिखावे के लिए केवल बात करती है। इसी तरह आप देख सकते हैं कि बीजेपी सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात करती हो या श्यामा प्रसाद मुखर्जी की, की विचारधारा पर चलने की बात करती हो, लेकिन उनका कोई असल में उनका को, उस विचारधारा से कोई मतलब ही नहीं है। फिर चाहे आप लोग लोहिया की बात कर लीजिए, जिससे सपा आपकी कहती है कि हम लोहिया की विचारधारा पर चलते हैं, लेकिन ऐसा आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। फिर चाहे दूसरी आप देखिए बहन जी की बात कर लीजिए कि भीमराव अंबेडकर साहब की विचारधारा पर चलती है, लेकिन ऐसा आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगा। तो नेताओं को कभी इससे मत जोड़ा करिएगा, ठीक है। नेताओं का काम है वोट Bank बटोरना, वो एक तरह से आप कह सकते हैं वोट पाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। जब वो कहा जाता है ना कि वो अपने बाप के नहीं होते तो आपके क्या होंगे। खैर छोड़िए, आप लोग चलिए इसे पढ़ते रहिए आप लोग भीमराव अंबेडकर साहब के बारे में। देखिए कभी अगर आपको टाइम मिलता है तो इन सभी की Biography पढ़ लिया करिएगा, ठीक है। किताबें पढ़ना बहुत अच्छी बात भी है, ठीक है। चलिए आगे मिलेंगे हम लोग एक नई विचारधारा के साथ और नए व्यक्ति के साथ बात करेंगे हम किसी नए व्यक्ति की। आपके भी मन में कि अगर किसी की Biography की बात करनी हो तो बताइएगा, उसे भी हम लोग कवर कर लेंगे, ठीक है।